Hello students, welcome back to Prabha classes. आज हमारा जो वीडियो है वो मुस्लिम लॉ पे है, Origin Of Islam और उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हम डिस्कस करेंगे। ये हमारी पहली वीडियो है मुस्लिम लॉ से रिलेटेड। देखिए, अगर हम पहले की बात करें, इस्लाम से पहले की, तो मोहम्मद साहब से पहले there was no Islamic law. People were very barbar, females had no value and were treated like an animal and the female child buried by their parents. यानी कि जो पीपल थे वो बहुत ही असभ्य थे, बर्बर थे और जो फीमेल्स थी उनकी कोई वैल्यू नहीं हुआ करती थी। जो फीमेल्स थी उनको बिल्कुल पशु की भांति माना जाता था, यानी कि पशुओं में और महिलाओं में उस समय कोई भी अंतर नहीं था। जो फीमेल चाइल्ड होते थे यह देख करके कि यह फीमेल चाइल्ड है, बरी यानी कि दफना दिया जाता था उनके पेरेंट्स के through. People were divided in कबीलास। लोग जो होते थे वो कबीलों में रहा करते थे, कबीलों में रहा करते थे। एवरी कबीला हैज अ चीफ, मुखिया सरदार, और जो भी कबीले बनाए जाते थे उन कबीलों का यानी कि हर एक कबीले का एक मुखिया और एक सरदार हुआ करता था। द एज बिफोर मोहम्मद साहब, यानी कि मोहम्मद साहब से पहले, यानी कि इस्लामिक लॉ से पहले जो एज थी उसे कहा जाता था अयाम ए जाहिलिया, यानी कि पीरियड ऑफ इग्नोरेंस। उस समय लोगों को किसी भी चीज के बारे में कोई नॉलेज नहीं हुआ करती थी, उनका सिर्फ काम था खाना पीना और एक दूसरे के साथ बर्बर व्यवहार करना। अब हम देखते हैं origin of Islam and Mohammad साहब की ओरिजिन कैसे हुआ इस्लाम का और मोहम्मद साहब के बारे में जानेंगे। प्रॉफिट मोहम्मद साहब का जो बर्थ हुआ था वो 571 एडी इन मक्का, मक्का में हुआ था। फादर का नेम था उनका अब्दुल्ला। उनकी डेथ हो गई थी जब प्रॉफिट मोहम्मद अपनी माँ के गर्भ में थे, यानी कि मदर्स वॉम में थे। मदर का नेम था अमीना और उनकी भी डेथ हो गई थी जब प्रॉफिट यानी कि जब मोहम्मद साहब केवल छह वर्ष के थे। उसके बाद उनके ग्रैंडफादर अब्दुल मुतालिब और उनके जो अंकल चाचा थे अबू तालिब, उन्होंने ही उनको रेज्ड अप किया था, उनका लालन पालन किया था। जो डेथ है मोहम्मद साहब की वो 632 एडी में हुई थी।
देखिए 596 एडी में उन्होंने मेडिटेट किया अपने आप को हीरा नेम के, यानी कि एक हीरा नाम की जो गुफा थी उसमें उन्होंने मेडिटेशन शुरू किया, यानी कि वहाँ पर जाकर ध्यान लगाया। उसके बाद 609 एडी में उन्हें जो मैसेजेस हैं वो मिलने शुरू हुए थे, मैसेंजर ऑफ गॉड जिन्हें जब्राइल कहा जाता है। जब्राइल के थ्रू जो फर्स्ट मैसेज रिसीव हुआ था मोहम्मद साहब को वो 609 एडी में हुआ था। उसके बाद 622 एडी में he had to leave Makkah and went to Medina. 622 AD में उन्हें मक्का छोड़ना पड़ा और उन्होंने मदीना की तरफ प्रस्थान किया। The journey from Makkah to Medina was called Hijra. जो जर्नी थी मक्का से मदीना की उसको कहा गया Hijra. And at this time Islamic calendar came into existence as Hijri Samvat. और इसी समय जो इस्लामिक कैलेंडर है उसकी शुरुआत हुई, यानी कि जो हिजरी संवत है उसकी शुरुआत हुई। 632 एडी में प्रॉफिट मोहम्मद साहब की डेथ हो गई और उनकी डेथ को कहा गया पुर्दा। हिस्टोरिकल स्टेजेस ऑफ इस्लाम की अगर हम बात करें तो 622 एडी से 632 एडी, उसके बाद 632 एडी से 661 एडी तक का माना जाता है। अगर 622 एडी से 632 एडी की अगर हम बात करें तो this period is called legislative period of Islam. ये आपका इस्लाम का विधायी काल कहा जाता है। Not only Quran but all Hadith and Sunnat come into existence. न केवल कुरान ही एग्जिस्टेंस में आई थी बल्कि जो जितने हदीस और सुन्नत हैं वो भी इसी काल में यानी कि इसी पीरियड में आई थी। 622 से 632 यानी कि इसलिए इस काल को मा, माना जाता है लेजिस्लेटिव पीरियड ऑफ इस्लाम। उसके बाद 632 से 661 का जो पीरियड है वो पीरियड कहा जाता है पीरियड ऑफ खलीफास, यानी कि खलीफा का काल। The dispute begins that who would be the successor of Muhammad साहब। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि 632 एडी में जो मोहम्मद साहब हैं उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया था, यानी कि उनकी डेथ हो गई थी। उनकी डेथ के बाद से ही जो है डिस्प्यूट शुरू हुआ कि अब खलीफा कौन बनेगा। Khalifa means the ruler of Muslim community.
और तभी से ही आपका जो शिया और सुन्नी है, दो विचारधाराएँ, दो स्कूल्स एग्जिस्टेंस में आए थे। इसीलिए जो ये स्कूल्स वगैरह का डिवाइडेशंस हुआ था, एग्जिस्टेंस में आए थे ये स्कूल, ये सारा पीरियड जो है आपका पीरियड ऑफ खलीफास, यानी कि आफ्टर सिक्सटीन थर्टी टू से सिक्स सिक्स वन तक ये सारा मैटर आपका चला था, यानी कि पीरियड ऑफ खलीफास इसलिए इसको कहा जाता है। अब यहाँ पर जो डिस्प्यूट था कि who will be the successor of Mohammad साहब, के सक्सेसर कौन बनेगा, उसमें दो विचार थे, यानी कि दो विचारधाराएँ थी तो दो ही विचार होंगे। पहला, द डॉटर ऑफ मोहम्मद साहब, जो मोहम्मद साहब की डॉटर थी, एंड हजरत अली जो कि सन इन लॉ, जो उनके दामाद थे मोहम्मद साहब के, told that successor must be the blood relative, के जो सक्सेसर है वो ब्लड रिलेटिव यानी कि रक्त संबंधी होना चाहिए या फिर जो नियरेस्ट रिलेटिव है वो होना चाहिए। वहीं पर मोहम्मद साहब की जो थर्ड वाइफ थी आयशा बेगम, उन्होंने कहा कि जिसकी पॉपुलैरिटी प्रूव होगी लोगों के बीच में, यानी कि जिसे लोग मानेंगे अपना खलीफा, यानी कि जिसे सक्सेसर लोग मानेंगे, हम रिलेटिव या फिर ब्लड रिलेशन के थ्रू नहीं हम मान रहे हैं, जो लोग कहेंगे कि हाँ ये हमारा खलीफा होना चाहिए, उसे ही जो है सक्सेसरशिप मिलेगी किसकी, मोहम्मद साहब की। तो यहाँ पर जो मोहम्मद साहब की डॉटर और हजरत अली थे वो सपोर्ट करते थे ब्लड रिलेटिव, यानी कि जो भी सक्सेसर हो वो रिलेटिव हो, नियरेस्ट रिलेटिव हो या ब्लड रिलेटिव हो। वहीं पर जो मोहम्मद साहब की वाइफ थी आयशा बेगम, वो कहती थी कि जो भी पॉपुलैरिटी प्रूव करेगा लोगों के बीच में, जिसे भी लोग एक्सेप्ट करेंगे, वही सक्सेसर होगा मोहम्मद साहब का। And now the Muslim Empire was divided into two parts, Shia and Sunni. Who followed Hazrat Ali Imam called as Shia, जिन्होंने हजरत अली को फॉलो किया, यानी कि जिन्होंने कहा कि हाँ जो सक्सेसर है हमारा वो क्या होना चाहिए, ब्लड रिलेटिव होना चाहिए, और हजरत अली को सक्सेसर मान लिया जिन लोगों ने, वो कहलाए आपकी शिया। और हजरत अली कहलाए इमाम, उन्हें खलीफा नहीं कहा गया, उन्हें कहा गया इमाम। वहीं पर who follow Abu Bakr called Sunni, जो अबू बकर थे वो मोहम्मद साहब के फादर इन लॉ भी थे और एक तरह से कहा जाए तो उनके शिष्य भी थे।
जिन्होंने अबू बकर को अपना सक्सेसर माना, वो कहलाए आपके सुन्नी। यानी कि जिन्होंने कहा कि जो वाकई में इस लायक है, जिसे लोगों ने चुना है, वो ऐसा नहीं है कि मोहम्मद साहब के सक्सेसर हैं तो उनके रिलेटिव ही हों, और चाहे वो इस लायक हो या ना हो, उनके अंदर वो क्वालिटी हो या ना हो, एलिजिबिलिटी हो या ना हो, बट रिलेटिव हैं तो वही सक्सेसर होंगे। ठीक है, वो तो शिया वाले थे, लेकिन जो ये कहते थे कि नहीं, एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, क्वालिटी होनी चाहिए, जैसे मोहम्मद साहब की थी, ठीक है, उसे ही हम जो है अपना सक्सेसर मानेंगे। तो जो आयशा बेगम चाहती थी कि पॉपुलैरिटी के बेस पर जो है सक्सेसर अपॉइंट किया जाए, तो वहां पर जो अबू बकर थे उन्हें लोगों ने अपना सक्सेसर नियुक्त किया, यानी कि अपना खलीफा नियुक्त किया। ये लोग ज्यादा थे, इसलिए जो सुन्नी के आ, सुन्नी संप्रदाय के जो हेड होते थे उन्हें कहा जाता है खलीफा। ठीक है, एक बार और मैं रिपीट कर देती हूँ, शिया वे लोग कहलाए जिन्होंने हजरत अली को अपना सक्सेसर माना एज अ ब्लड रिलेटिव, के हमारे जो सक्सेसर हैं वो ब्लड रिलेटिव ही होने चाहिए। ठीक है, तो वो कहलाए शिया। और शिया के जो संप्रदाय अपना अलग हुआ, मुस्लिम संप्रदाय, इसके हेड को यानी कि जो हेड बने थे वो हजरत अली बने थे, और जो हेड थे उन्हें कहा जाता था इमाम। और वहीं पर सुन्नी की बात करें, जो सुन्नी संप्रदाय यानी कि पॉपुलैरिटी के बिहाफ पर जो जिन्होंने अपने सक्सेसर को अपॉइंट किया था, वो जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो जब अलग हुई, मुस्लिम स्कूल्स जो है, स्कूल्स अगर ज़्यादा बेस्ट है कहने के लिए कि शिया स्कूल्स और सुन्नी स्कूल्स विचारधाराएं हैं दोनों, तो अलग अलग विचारधाराओं के नाम से ही हम इसको कहें तो ज़्यादा अच्छा होगा कि जो सुन्नी है उनके जो हेड हुए उन्हें कहा गया खलीफास। I hope it will be clear to all of you. देखिए, खलीफास की अगर हम बात करें तो 632 एडी से 661 एडी तक टोटल फोर खलीफास हुए, जिसमें सबसे पहले थे अबू बकर, जो कि फादर इन लॉ थे। जैसे मैंने आपको बताया था कि दो स्कूल्स में डिवाइड हो गया था मुस्लिम कम्युनिटी, और जो सुन्नी संप्रदाय था, स्कूल्स था, विचारधारा थी, उसके जो फॉलोवर्स थे उन्होंने अपना जो हेड बनाया था वो अबू बकर को बनाया था, जिसे खलीफा कहते थे। तो सबसे पहले खलीफा अगर कहा जाए तो अबू बकर थे, ये फादर इन लॉ भी थे मोहम्मद साहब के, और इन्होंने ही जो कुरान थी उसको कंपाइल किया था पहली बार। दूसरी जो खलीफा हुए वो अल उमर हुए, सिक्स थ्री फोर एडी से सिक्स फोर्टी फोर एडी तक ये खलीफा रहे। इनका बाद में मर्डर कर दिया गया। उसके बाद अल उस्मान जो थे वो इन्होंने कुरान को फाइनली कंपाइल किया, यानी कि पहली बार जो कंपाइल किया था वो अबू बकर ने किया था, और फाइनल जाकर के सबसे लास्ट में जो कंपाइल किया, जो कुरान आज के टाइम में है कही जाती है, जैसा कि मुझे सोर्सेज से पता, मैंने पता चला है, जो बुक्स मैंने रीड आउट करी हैं उनसे मुझे पता चला है कि जो प्रेजेंट में जो कुरान है वो आपकी अल उस्मान के द्वारा ही कंपाइल की गई थी। उसके बाद नेक्स्ट आपके फोर्थ जो खलीफाज हैं वो आपके हज़रत अली थे। 656 एडी से 661 तक इनका जो है खलीफा ये रहे, इनका काल रहा। ये सन इन लॉ थे, जैसे हमने पहले ही बताया था मोहम्मद साहब के। और फर्स्ट इमाम ऑफ शियाज, देखिए जैसे हमने शिया और सुन्नी हमने डिवाइड किए थे तो उसमें मैंने आपको बताया था कि जो शिया थे उनके जो हेड थे उसको इमाम कहा जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे जो हजरत अली थे वो यहाँ पर फोर्थ खलीफाज बने थे, और यहाँ पे कुछ हद तक जो शिया और सुन्नी का डिस्प्यूट हमेशा रहा करता था, मर्डर तक ये चलता रहता था, वो कुछ हद तक बहुत कम हो गया था। और अगर हम कहें कि सबसे आखिरी खलीफा कौन थे, तो in 1924 Abdul Kemal Pasha Ataturk was the last Khalifa. जो लास्ट खलीफा थे वो अब्दुल कमाल पाशा अतातुर्क थे। और ये जो खलीफा का पद हुआ करता था ये जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने समाप्त कर दिया था। क्यों? इसके पीछे रीजन ये था कि during the first world war Khalifa fought on side of Germany. जो खलीफास थे वो जर्मनी की साइड से लड़ रहे थे, जो कि ब्रिटिश, जो ब्रिटिश था उसके अपोजिट थी। इस चीज से नाखुश होकर के जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने जो खलीफा का पद हुआ करता था वो समाप्त कर दिया गया था। और इसी के विरोध में खिलाफत आंदोलन, जिसे आप अपने हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, वो चलाया गया था। और जो हमारा खिलाफत आंदोलन था वो 1919 से स्टार्ट होकर के आपका 1924 तक चला था, यानी कि 1924 को ये समाप्त हो गया था और वहीं उसके बाद से ही खलीफा का पद भी समाप्त हो गया था। और उस टाइम पे अगर कहीं जाए तो कमा, अब्दुल कमाल पाशा अतातुर्क थे, जिन्हें कि लास्ट खलीफा कहा गया था। उसके बाद खलीफा का पद समाप्त हो गया था। इन शॉर्ट अगर मैं आपको खिलाफत आंदोलन के बारे में बताऊं तो फर्स्ट वर्ल्ड वार के समय।
जो खलीफास थे वो जर्मनी की साइड से लड़ रहे थे, साइड से लड़ रहे थे ब्रिटिश के अगेंस्ट, यानी कि ब्रिटेन के अगेंस्ट। तो इस दौरान जब जो फर्स्ट वर्ल्ड वार था उसका एंड हुआ तो ब्रिटेन और जो तुर्की थे उनके बीच सर्विस की संधि हुई और तुर्कों से जो सुल्तान के सम्राट के समस्त अधिकार थे वो छीन लिए गए थे, जिससे तुर्की साम्राज्य छिन्न-भिन्न हो गया था। विश्व भर के जो मुस्लिम थे वो तुर्की के सुल्तान को खलीफा मानते थे, इसलिए भारतीय मुसलमान भी अंग्रेजों से नाराज हुए थे। अतः ब्रिटिश सरकार पर दबाव डालने के लिए बहुसंख्य जो मुस्लिम थे उन्होंने खिलाफत आंदोलन को चलाने का निर्णय लिया था और गांधी जी ने इसे हिंदू मुस्लिम एकता का अवसर माना था और खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया था। And at last, thanks for watching. Please like, share and subscribe. और वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।